नमस्कार। 25वें Lokrang की आखिरी संध्या कलानुरागियों का, कला रसिकों का, कला प्रेमियों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन Jawahar Kala Kendra के इस मुक्ताकाशी मंच पर। Lokrang एक उत्सव नहीं है, Lokrang एक संस्कृति यात्रा है, जिस यात्रा में हम परिचित होते हैं अपने आप से, अपने देश से। Lokrang मात्र मनोरंजन का कार्यक्रम नहीं है, ये एक ज्ञानवर्धक उत्सव है जिसमें हम जानते हैं अपने देश की संस्कृति को, हम सुनते हैं अपने देश के लोक संगीत को, हम पहचानते हैं अपनी जड़ों को। पिछले 10 दिनों से आप लोग इस संस्कृति यात्रा के सहभागी बने, सहयात्री बने और पिछले कई वर्षों से आप बनते आ रहे हैं। ये Lokrang आप सभी को समर्पित है, हम सभी को समर्पित है, इन लोक कलाकारों को समर्पित है जो देश के अलग-अलग राज्यों से हमारे पास आते हैं अपने अनूठे वाद्यों के साथ, अपने अनूठे नृत्यों के साथ, अपनी अनूठी वेशभूषा के साथ, और हमें सौगात देकर जाते हैं अपने प्रदेश की संस्कृति की। हमारे मन में छाप छोड़कर जाते हैं अपनी अनमोल कलाओं की। आज की संध्या का शुभारंभ हम करते हैं। हमारी श्रद्धा है, हमारा विश्वास है, हमारी परंपरा है कि हम अपने कार्यक्रम की शुरुआत नट सम्राट नटराज की प्रतिमा पर दीप प्रज्वलित करके करते हैं। मैं आमंत्रित करना चाहता हूं Rajasthan अधीनस्थ सेवा बोर्ड के अध्यक्ष श्री हरिप्रसाद जी शर्मा को, हरिश्चंद्र माथुर लोक प्रशासन संस्थान के एडीजी श्री टीकम चंद जी बोहरा को, और मैं आग्रह करूंगा Jawahar Kala Kendra के अतिरिक्त महानिदेशक सुश्री प्रियंका जोधावत जी से कि वो अतिथियों को लेकर नटराज की प्रतिमा पर अतिथियों को लेकर जाएं, दीप प्रज्वलित करें, माल्यार्पण करें। हम सभी कलाकारों की तरफ से, Jawahar Kala Kendra की तरफ से, आप सभी दर्शकों की तरफ से।
अतिथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। दीप प्रज्वलित हुआ है, इस दीपक की ज्योति हमारे मन में रोशनी पैदा करेगी। इस दीपक से निकलने वाली ऊर्जा हम सबको प्राणवान बनाएगी, यही हमारी कामना है। और हम आरंभ करते हैं आज की संगीत यात्रा, संस्कृति यात्रा। सबसे पहले हम आमंत्रित करते हैं पश्चिमी Rajasthan के उन गायक कलाकारों को जिनका, जिनके लिए गायन उनके जीवन जीने की एक शैली है। कहा जाता है कि वहां जब उनके परिवार में बच्चा जन्म लेता है तो वो रोता भी सुर में है। ऐसी ही एक जाति है मांगणियार। देश विदेश में जिन्होंने Rajasthan के संगीत को अपनी कला के माध्यम से पहुंचाया है, ऐसे ही एक कलाकार हैं राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित गाजी खां मांगणियार और उनके साथी कलाकार। गाजी खां के लिए एक विशेष बात मैं बताऊं कि ये खड़ताल के बहुत हुनरमंद कलाकार हैं, इनकी खड़ताल का बजाने का कोई सानी नहीं है, लेकिन ये गाते भी उतना ही अच्छा हैं। लेकिन जो अतिरिक्त खूबी इनकी है, इन्होंने लगभग 200 बच्चों को तैयार किया है अपने निर्देशन में। अपनी परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए इन्होंने जो भरसक प्रयत्न किए हैं। कुछ दिन पहले हमारे सामने बच्चे आए थे, उनके गुरु यही हैं।
अपनी विशेष गायन शैली से आपको परिचित करवाएंगे, आपको आनंदित करेंगे। मंच अब उनके लिए मैं खाली करता हूं। स्वागत कीजिए गाजी खां मांगणियार और उनके साथी कलाकार।
वो मिठो मिठो बोले मोरे अन्ना तारा सुमारे सुमा कैसे घबरायो घबराए घबराए अमरत अमरत अमरत
Rajasthan के बाद बारी है Jammu & Kashmir की। कश्मीर का कृषक समुदाय केसर की खेती करता है और जब केसर क्यारियों में महक आने लग जाती है तो वहां मंडराते हैं भंवरे। अक्सर भंवरे खूबसूरत चीज़ों पर ही मंडराते हैं और केसर क्यारियों में जब फूल महकने लगते हैं, भंवरे अपने आप उनकी ओर आकर्षित हो जाते हैं। युवतियों को वो परेशान भी करते हैं और उसी पर बना है भूमरो गीत। आपके सामने कश्मीर से आए कलाकार प्रस्तुत करेंगे Rauf नृत्य। दर्शक शांति रख लें तो हम कार्यक्रम शुरू करें। स्वागत कीजिए कश्मीर के कलाकारों का।
वनतम क्या गसी बलिए गुलपोशो डलिए वनतम क्या गसी बलिए गुलपोशो।
कश्मीर से एक बार फिर Rajasthan की तरफ। एक अनूठा वाद्य है Rajasthan का, उसका जैसा नाम है वैसी ही उसकी आवाज निकलती है। वाद्य का नाम है भपंग और अपने नाम की तरह ही अनूठी उसकी आवाज है। आप स्वयं सुनेंगे, देखेंगे तो आप पहचानेंगे। गफूर खां मेवाती और उनके साथी कलाकार मंच पर आपके सामने आ रहे हैं इस अनूठे वाद्य के साथ। ये एक वाद्य है जिसके एक तरफ लगा है चमड़ा, डमरू जैसा एक वाद्य जिसके एक तरफ चमड़ा लगा है और एक तार है। आमतौर पर जो वाद्य होते हैं उनमें कई तार होते हैं, लेकिन ये एक तार का वाद्य है जिसके माहिर खिलाड़ी हैं गफूर खां मेवाती।
कलाकारों का मंच सज चुका है। अनूठी आवाज के साथ इस वाद्य को सुनिए। आपके सामने प्रस्तुत है Rajasthan के मेवात क्षेत्र का भपंग वादन। Nagaland की ओर। Nagaland का एक बहुत प्रसिद्ध उत्सव है हॉर्नबिल उत्सव। इस उत्सव का उद्देश्य था वहां की जो अलग-अलग जनजातियां हैं उनकी लोक कलाओं को, उनकी आदिम कलाओं को संरक्षित करना, एक मंच पर लाना ताकि वो लोग प्रेरित हो सकें अपनी संस्कृति को बचाने के लिए। और उस उत्सव में शामिल होते हैं वहां बसने वाले हर जनजाति के कलाकार अपनी अपनी अलग-अलग वेशभूषाओं के साथ, अपने अपने अलग-अलग वाद्यों के साथ, अपने अलग-अलग लोक नृत्यों के साथ। धीरे-धीरे ये उत्सव अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त कर चुका है। उसी उत्सव में किया जाता है एक नृत्य, वहां के आओ आदिवासी किया करते हैं। हॉर्नबिल एक पक्षी है। वो पक्षी जब भोजन की तलाश में निकलता है तो उसकी गति कैसी होती है, किस तरह की उसकी आवाजें निकलती हैं, गौर से सुनिएगा। इस नृत्य में गायन नहीं है, ध्वनियां हैं, लेकिन वो ध्वनियों का जो चमत्कार ये कलाकार अपने मुंह से करते हैं वो सुनने लायक और देखने लायक चीज है। स्वागत कीजिए Nagaland के कलाकारों का हॉर्नबिल डांस के साथ। प्रसन्नता की बात है कि हमारे बीच कला संस्कृति मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला साहब पधार गए हैं। हम उनका आप सभी की तरफ से और लोक कलाकारों की तरफ से हार्दिक स्वागत करते हैं। साथ ही स्वागत करते हैं पर्यटन कला संस्कृति विभाग की प्रमुख शासन सचिव गायत्री राठौड़ जी का भी।
और अब एक बार हम फिर Rajasthan की ओर रुख करते हैं। राजघरानों की प्राचीरों से एक नृत्य निकलकर जन जन में समा गया और वो बन गया Rajasthan की पहचान। जब राजमहलों से वो निकला तो उसमें एक सौम्यता थी, एक गरिमा थी और वो वो सौम्यता और गरिमा उस नृत्य को Rajasthan की पहचान बनाती है। आपके सामने लेकर आ रहे हैं Rajasthan का जाना माना प्रसिद्ध Rajasthan की पहचान घूमर नृत्य।
ए जी हाँ सा म्हारी रुणक झुणक पायल बाजे सा। ए जी हाँ सा मारी रुणक झुणक पायल बाजे सा। नैनारा लोभी की कर आओ सा बाई सारा बीरा की कर आओ।
Lokrang की इस संस्कृति यात्रा ने अपने 25वें पड़ाव आज पूरे कर लिए हैं। ये रजत जयंती वर्ष लोक Lokrang उत्सव का, और इसमें आप सभी की शिरकत हमें ताकत देती है, हमें ऊर्जा देती है कि ये उत्सव निरंतर यूं ही चलता रहे और धीरे-धीरे अपने स्वर्ण जयंती पड़ाव की ओर बढ़ता रहे। आपका साथ हमें मिलता रहेगा तो हमें हिम्मत मिलती रहेगी। आपका साथ हमें मिलता रहे, इसका संकेत आपको देना पड़ेगा। अब इस यात्रा को आगे बढ़ाते हैं, हम चलते हैं समुद्री तट पर। एक राज्य है अरब सागर के किनारे, goa. वहां दो तरह की संस्कृतियां देखने को मिलती हैं। एक पुर्तगाली संस्कृति का वहां प्रभाव शेष है और एक जो भारतीय संस्कृति वहां रची बसी है। कार्तिकेय को वहां कहा जाता है वीरभद्र। उनकी आराधना में, उनकी उपासना में और उनका रूप धर के एक नृत्य किया जाता है। वो नृत्य भी कहलाता है वीरभद्र नृत्य। goa से आए कलाकार आपके सामने गाजे बाजे के साथ वीरभद्र की यात्रा निकालेंगे, उनका नृत्य करेंगे, उनकी आराधना करेंगे और स्वयं वीरभद्र आपके सामने प्रकट होंगे। प्रस्तुत है goa का वीरभद्र नृत्य। पश्चिम बंगाल और झारखंड का एक सीमावर्ती जिला है पुरुलिया। उस क्षेत्र में छाऊ की परंपरा है। छाऊ तीन तरह का होता है, एक बंगाल में पाया जाता है, एक बिहार का है और एक उड़ीसा का है। आज जो छाऊ आपके सामने आ रहा है उस पर प्रभाव है पुरुलिया छाऊ का। अपने चेहरे पर मुखौटे लगाकर पौराणिक गाथाओं का नृत्य करते हैं, उन गाथाओं का मंचन करते हैं, इसलिए ये नृत्य नाट्य है। चेहरे पर मुखौटे होने से हाव भाव का पूरा दायित्व अंग संचालन पर आ जाता है। शरीर के हाव भाव से ये बता देते हैं कि ये वीर रस में है या करुण रस में, या आनंद में है या करुणा में है। आज जो कथा ये आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं वो है महिषासुर मर्दिनी की। आप सब जानते हैं किस प्रकार माँ दुर्गा ने महिषासुर का वध किया। उसी कथानक को आधार बनाकर आपके सामने आ रहे हैं झारखंड से आए कलाकार, प्रस्तुत करेंगे पुरुलिया छाऊ शैली में महिषासुर मर्दनी। नृत्य के दौरान जितनी तालियां बजी थी, हमें अपेक्षा थी उसके बाद भी, और मुझे पता है आप एक बार और ताली बजाएंगे जब मैं अगला कार्यक्रम अनाउंस करूंगा। मेरे पीछे कुछ गबरू जवान माइक सेट करवा रहे हैं। ये आए हैं punjab से। बैसाखी का मौका होता है जब खेतों में फसल पककर तैयार हो जाती है, किसानों की मेहनत रंग लाती है। खेतों का हरा रंग, पीला रंग मन में उत्साह भर देता है और वो उत्साह जब किसानों के पाँव में उतरता है तो उनके पाँव स्वतः थिरकने लगते हैं और उसे ढोल की थाप का सहारा मिल जाए तो फिर कहना ही क्या। punjab के गबरू जवान तैयार हैं, आपके सामने प्रस्तुत करेंगे punjab का Bhangra.
ਮੱਠੀ ਤਾਲ ਤੇ ਪੈਂਦੀ ਲੁੱਡੀ, ਸਾਡੀ ਅੰਬਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁੱਡੀ। ਆ ਚੋਬਰਾਂ ਨੂੰ ਨੱਚ ਲੈਣ ਦੇ, ਚੋਬਰਾਂ ਨੂੰ ਨੱਚ ਲੈਣ ਦੇ। ਕੰਨੀ ਵਾਲੇ ਸਿਰ ਤੇ ਪੱਗਾਂ, ਹੱਲੇ ਧਰਤੀ ਮੱਚਦੀਆਂ ਅੱਗਾਂ। ਭੰਗੜੇ 'ਚ ਜਦੋਂ ਨੱਚਦੇ, ਭੰਗੜੇ 'ਚ ਜਦੋਂ ਨੱਚਦੇ। ਕੈਂਠੇ ਸੋਨੇ ਰੰਗੇ ਪਾਏ, ਇਹਨੇ ਦੇਸ਼ punjab ਦੇ ਜਾਏ। ਅਰੀਸ ਕਿੱਥੋਂ ਕਰੂ ਦੁਨੀਆ, ਮੁਕਾਬਲਾ ਕੀ ਕਰੂ ਦੁਨੀਆ। ਹੋ ਮੇਰੀ ਜੁਗਨੀ ਮੇਲੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਐ, ਉਹਦਾ ਸੂਟ ਪਟਿਆਲਾ ਸ਼ਾਹੀ ਐ। ਨਾ ਬੋਲੀ ਨਾ ਬੁਲਾਈ, ਉਹ ਵੀਰ ਮੇਰੇ ਆਹ ਜੁਗਨੀ, ਮੇਰੇ ਆ ਜੁਗਨੀ ਆ ਗਈ ਓਏ, ਉਹ ਚੋਬਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛਾ ਗਈ ਓਏ। ਖਿੱਚ ਕੇ ਇੱਥੇ।
के रंग के बाद अब रंग चढ़ेगा उस शैली का जिसे जानने के लिए हमें जाना होगा इतिहास में 700 साल पहले। अफ्रीका से कुछ लोग भारत आए थे रोजगार की तलाश में और अन्य कारणों से, लेकिन वो फिर भारत में ही बस गए। उनके वंशज आज भी भारत में रहते हैं। gujarat के भरूच इलाके में उनकी भरमार है। शक्ल सूरत से वो आज भी अफ्रीकी मूल के नजर आते हैं, लेकिन भाषा वो गुजराती बोलते हैं, हिंदी बोलते हैं, भारत की हवा में रहते हैं, भारत की में सांस लेते हैं, भारत के गीत गाते हैं। अपने पीर बाबा गौर की इबादत में वो एक नृत्य किया करते हैं।
नृत्य धीमी लय से शुरू होता है, धीरे धीरे परवान चढ़ता है और जब पराकाष्ठा तक पहुंचता है तो वो एकाकार हो जाते हैं अपने पीर के साथ और फिर कुछ ऐसा कर जाते हैं जो शायद सामान्य स्थिति में संभव नहीं हो। ये लोग कहलाते हैं सिद्धि और इनकी भाषा में नृत्य का मतलब होता है गोमा, इसलिए ये नृत्य बन गया सिद्धि गोमा। लेकिन gujarat में इसको आम बोलचाल की भाषा में कहा जाता है धमाल।
कांगा मिसरी में हो कांगा, हे कांगा, कांगा मिसरी में हो।
मंच तैयार है, कलाकार तैयार हैं, आप लोग भी दिल थाम के बैठिए क्योंकि अब शुरू होगी पहले रिदम ऑफ जॉय जो परिणत हो जाएगी डांस ऑफ फिनाले में, जिसमें हर कलाकार हर वाद्य की धुन पर नाचेगा। अभी तक वो अपने अपने क्षेत्र के वाद्यों पर नाच रहे थे, लेकिन अब भारत मिलन की धुन होगी, भारत मिलन के गीत होंगे, भारत मिलन का नृत्य होगा और भारत की संस्कृति इस एक मंच पर साकार होगी। प्रारंभ करते हैं पंडित हरिदत्त कल्ला और उनके साथियों के साथ तैयार किया हुआ रिदम ऑफ जॉय और जो परिणत होगा डांस ऑफ फिनाले में।
ये है हमारा भारत, ये है हमारे भारत के रंग, ये है हमारे भारत का संगीत और ये है हमारे भारत की रंग बिरंगी वेशभूषाएं। पूरा भारत एक मंच पर समाया हुआ, अलग-अलग वेशभूषाओं के साथ, अलग-अलग रंगों के साथ, अलग-अलग नृत्यों के साथ, अलग-अलग संगीत के साथ। और यही है हमारी विविधता में एकता की भारत की संस्कृति। दुआ कीजिए कि ये साथ यूं ही बना रहे, संस्कृति का ये रंग यूं ही महकता रहे, आप लोग यूं ही हमें आशीर्वाद देते रहें और ये Lokrang का सफर यूं ही परवान चढ़ता रहे। Lokrang की ये आखिरी प्रस्तुति अगले साल मिलने के वादे के साथ आप सभी से विदा चाहते हैं। विदा हमें लेना जरूरी होता है, हर चीज का एक समय होता है जहां विश्राम की भी जरूरत पड़ती है, आराम की भी जरूरत पड़ती है और जरूरत पड़ती है एक इंतजार की। तो अब इंतजार का समय शुरू होता है अगले साल तक के लिए। Lokrang 2022, 25वां Lokrang यहीं विराम लेता है, आराम लेता है। आप सब लोग पधारे, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद हम करेंगे कि ये साथ हर साल बना रहे, पहले दिन से बना रहे।
भारत माता साक्षात इस मंच पर मौजूद है, इस प्रांगण में मौजूद है। मैं आमंत्रित करना चाहता हूं हमारे मुख्य अतिथि माननीय डॉक्टर बी डी कल्ला साहब को और प्रमुख शासन सचिव और अन्य अतिथियों को कि वो मंच पर आएं। कलाकार बेताब हैं उनके साथ फोटो खिंचाने के लिए। ये 25 रंग बिरंगे गुब्बारे 25वें लोक रंग की एक यादगार आकाश में उड़ चली है। माननीय मंत्री महोदय का बहुत बहुत धन्यवाद। उन्होंने इतने उत्तम विचार, इतने गूढ़ विचार हमारे सामने रखे। हम बहुत आभार व्यक्त करते हैं और आभार व्यक्त करते हैं मीडिया का, जिन्होंने लगातार इस कार्यक्रम को कवरेज किया। हम आभार व्यक्त करते हैं दूरदर्शन का, दूसरे चैनल्स का, जिन्होंने इस लोकरंग को निरंतर अपने कार्यक्रमों में दिखाया। हम आभार करते हैं उस पूरी टीम का जिसने पिछले तीन महीनों की मेहनत से इस लोकरंग को तैयार किया, आपके सामने प्रस्तुत करने लायक बनाया। और हम आभार व्यक्त करते हैं देश के सभी सांस्कृतिक केंद्रों का, अलग-अलग राज्यों की कला संस्कृति विभाग का, जिनके सौजन्य से ये कलाकार आपके सामने प्रस्तुत हुए। और सबसे बड़ा आभार आप दर्शकों का कि आपने हमारा हौसला निरंतर बढ़ाया। आपसे विदा चाहते हैं अगले लोकरंग में मिलने के लिए। आपसे, आपसे वादा करते हैं और आपसे वादा चाहते हैं कि अगले लोक रंग में इसी उत्साह के साथ आप मिलेंगे। नमस्कार, शुभ रात्रि।